Hello learners, welcome to channel. तो AKTU की काउंसलिंग में दो टाइप की फ़ीस जो है आपसे ली जाती है काउंसलिंग के टाइम पे। एक होता है रजिस्ट्रेशन फ़ीस, जिसको हम काउंसलिंग फ़ी भी कहते हैं, और दूसरा होता है सीट कंफर्मेशन फ़ीस। जब यानी कि जब आपको सीट अलॉटमेंट हो जाता है, आपको किसी कॉलेज की सीट अलॉट हो जाती है, तो उसको कंफर्म करने के लिए आपको जो है एक कंफर्मेशन फ़ी जो है पे करनी होती है, जो कि आपके कॉलेज की फ़ीस में एडजस्ट हो जाता है। Registration fee, counselling fee adjust नहीं होता। जो सीट कन्फर्मेशन फ़ी आप पे करते हैं वो कॉलेज की फ़ीस में एडजस्ट हो जाता है। और वहीं पे जो सीट कंफर्मेशन फ़ी पे होता है वो सेकंड और थर्ड फेज़ में, थर्ड राउंड में आप जो है विड्रॉ भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सेकंड राउंड में विड्रॉ करेंगे तो 75% ही रिटर्न होगा, और वहीं पे थर्ड राउंड में अगर आप विड्रॉ करेंगे तो 50% रिफंड होता है। तो सबसे पहले हम बात करें कि रजिस्ट्रेशन या फिर काउंसलिंग फ़ी कितनी है। तो इस वक्त रजिस्ट्रेशन और काउंसलिंग फ़ी 1000 पर कैंडिडेट है, यानी कि आपको एक हज़ार रुपये फ़ी पे करके आपको पहले काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके बाद फिर जब चॉइस फिलिंग कर लेंगे, चॉइस लॉकिंग कर लेंगे, आपको सीट अलॉटमेंट हो जाता है। और जब आपको सीट अलॉट हो जाता है तो उस सीट को कंफर्म करने के लिए आपको जो है फ़ीस पे करनी होती है। तो अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी के हैं तो आपको जो सीट कंफर्मेशन फ़ी पे करनी होगी वो होगी रुपीज़ ट्वेंटी थाउजेंड। ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आपको सीट कंफर्मेशन फ़ी जो है वो पे करनी होगी। और वहीं पे अगर आप विड्रॉ करते हो सेकंड फेज़ में तो 75% वापस होगा, यानी कि नियरली फिफ्टीन थाउजेंड। और वहीं पे अगर आप जो है थर्ड राउंड में विड्रॉ करते हो तो टेन थाउजेंड रिफंड हो जाता है। क्लियर। वहीं पे अगर आप S C S T category के हैं तो आपको सीट कंफर्मेशन फ़ी जो है वो पे करनी होगी, that is rupees twelve thousand. तो बारह हज़ार रुपये आपको अगर आप S C S T category के हैं तो आपको सीट कंफर्मेशन फ़ी पे करनी होगी। एक हज़ार रुपये सभी के लिए है। और वहीं पे seat confirmation fee general OBC के लिए बीस, एस सी एस टी के लिए बारह हज़ार रुपये है। और वहीं पे अगर बारह हज़ार रुपये अगर आपने पे किया है और आप थर्ड सेकेंड राउंड में विड्रॉ करते हो तो नौ हज़ार रुपये वापस मिलेंगे, और अगर थर्ड राउंड में विड्रॉ करोगे तो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ जो है आपको वापस मिलते हैं। तो सेकंड राउंड में विड्रॉ करने पे सेवेंटी फाइव परसेंट मिलेगा और थर्ड राउंड में विड्रॉ करने पे फिफ्टी परसेंट आपको जो है रिफंड होता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट टाइप के फ़ीस होते हैं जो कि आपको AKTU की काउंसलिंग के टाइम पे पे करने होते हैं। एक रजिस्ट्रेशन फ़ी जो कि एक हज़ार रुपये है, और दूसरा है सीट कंफर्म, सीट अलॉटमेंट होने पर सीट को कंफर्म करने के लिए बीस हज़ार रुपये जनरल ओबीसी के लिए और बारह हज़ार रुपये एस सी एस टी के लिए। उसके बाद फिर जो आपकी कॉलेज की फ़ीस होती है वो कॉलेज में फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम पर आप जो है वो फ़ी पे करते हैं। Wish you all the best, keep watching.